हलो फ्रेंड्स मैं आओ मितलेविस कुमार और आपका स्वागत करता हूँ आज के इस नए वीडियो में इस वीडियो में हम लोग डी फार्मा इंटरंस एक्जाम दोज़र तैस के एक्जाम के पॉइंट अव यू से एक काफी इंपॉर्टेंट चेप्टर रेस्पिरेटरी सि लिए ज्यादा से ज्यादा बेनिफीशियल हो सके ठीक है और यदि आप पूरे अच्छे से पढ़ रखे हैं तो आपसे यहां पे सारे कोश्चन भी बनेंगे क्योंकि हमने अपने पेड क्लासेज में रेस्पिरेटरी सिस्टम को पूरे अच्छे तरीके से तीन लेक्चर मे आएगी ठीक है चले स्टार्ट करते हैं हमारे फिर्स्ट के साथ हमारा फिर्स्ट क्या है वाइविया स्वसन में भोजन का दहन कौन सी गैस की उपस्तिती में होता है नाइट्रोजन ऑक्सीजन कार्बन डैयोकसाइड अमोनिया पहले आप कोश्चन टिक किजिए अपने इस अपस्थिति में होता है उसको यहां पर वही बात हो रहा है कि भोजन का जुद्धान होता है किस गैस के उपस्तिती में होता है तो ऑक्सीजन हमारा आंसर यहीं से आ गया आ ऑक्सीजन अब जो भोजन का दहन होता है उसका उक्षीन क्या क्या आ वाय वी यहजीजन आपके एक्षाब में में उर्जा बनाता है क्या बनाता है अब बात आती कि बैलेंस होना चाहिए तो एक गुलकोच मॉलिक्यूल के टूटने में कितना यहां पर जुरत पड़ता है यहां पर देखिए इस तरीके से याद रखें कि नॉर्मली यह यह होता है सब में 6 लगा देंगे सिर्फ गुलकोच में 6 नहीं लगाएंगे ठीक है तो गुलकोच के टूटने का एक्वेशन यही है कि जब कारवन ऑक्सिएन के तूटता है तो कारवन डैक्साइट बनाता है जो कि हमारे फिर से वापस सांस जो छोड़ते उससे बाहर निकल जा होता है लेकिन जो प्रोकरियोटिक सेल होता है प्रोकरियोटिक सेल में एक गुलकोच के टूटने से एक गुलकोच के टूटने से कितना एटीप बनता है थर्टी एटीप बनता है कितना थर्टी एटीप जबकि यूकरियोटिक को सिका में एक गुलकोच मॉलकूल के टूट बनता है 36 ATP अगर डिरेक्टली आपसे पूछ देखे एक गुलकोच मॉलीकुल के टूटने से कितना ATP बनेगा तो आप कॉंसर्ट टिक करना 36 क्यूंकि जो मैक्सिमम एरोबिक समझ गाए कि ऑक्सिघन की पस्तिती में होती हो प्लस इसका एक्वेशन क्या है यह हमारा गुलकोच ऑक्सिघन के टूटता है तो और यदि नेक्स्ट कोशिन में आते हैं हमारा नेक्स्ट कोशिन इसनेयों में फेफड़े को बंद किया वायिूलुध कक्ष होता है फेफड़ा को कवर करने वाला जो covering है उसको हमलोग क्या कहते है तो हमारा जो lungs होता कितना है दो इस side वाला को ourselves क्या कहतेंगे right lungs or this side क्या left Lungs left lungs to lungs का covering है यह जो और यलो Megan दीख रहा हूँ जिसमें को हम लोग क्या कहते हैं पी ल इउ आ रहे कहते हैं और बाहर में तो उसको उसको क्या कहते हैं और बाहर में तो उसको का कवरिंग होता है यानि ही जो हमारा फिफढ़ है उसका कवरिंग के ब्री नाम क्या है ठीक है और हमारा इसंद loggs का बढ़ा होता है राइट लंग्स का थोरा सो साइज बड़ा होता है किसके comparison में left कियों क्यों कि इधर देखे cardiac notch परेज़ेंट है इधर दिल परेजेंट होता है तो इससे कारणी धस जाता है जिसका नंसे left लंग्स कहा जाता है छोटा होता है प्लस यह मधर warned United इंधे किने लोब मेंे बता होता है तो थीन लोब में बटा होता है कितने लोब में एक दो और नहीं में लेफ्ट लॉंग सेcloud जाफ की बटा होता है कितने लोब में दो लोब में क्योंक आएगा जो टीपिट को कहते हैं। चलिए अब हमें लोग नेक्स्ट कोशन पर आते था है। सिख्वान को के विल फॉरम कहला है। झाल जाता था आप कहिए क्या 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 कहेंगे ऑदीनो सीन ट्राइफ yht 인 ट्राइफ फॉस्ट क्लियर अब लुक्तती है। क्लियर हो गया चलिए यह चीज हमारा क्लियर हो गया अब हम लोगा क्यों All और Our next question है WVSA corazón में मान्स स्पेृसियां उत्पन करती है हमने इस उवाइवे ऐस्वासन यानि एनcarbon के बात करें जहां पर कि ऑंक Sigजन का laid एसमें मिल यह लोगों को दो टाइब का पढ़ना है यहुता है चिंवण क्या काते हैं fur किन एक CON. क्या बनता है गुलकोच से लैक्टिक एसीड बनता है और जो इल्कोहलिक फर्मचेशन होता है उसमें क्या होता है प्रकार होता है तो यह दोनों लेक्टेट फर्मेंटेशन देखने को मिलता है और इस्ट में इस्ट में जो सराब बनाते पीनेयों के सराब वो इस्ट के किनवनी करन से बनता है तो यह मानस्पेसियों में कैसे होता है जब आप मालीजे अचानक से बहुत ज्यादा exercise करईे हैं कोई कुट्छा दोड दोड़ा दिया तो आप दोड़ दोड़ रहा है और भाग रहे भाग रहे जबकि आप ठक गया फिर भाघ रहे और आपका क्या हुआ अब उतना सांस नहीं ले पा रहे हैं प्रॉपर क्योंकि हाफने लगते हैं और हगाता हूँ को अब oxygen वहां पहुंच ने रहा लेकिन एनर्जी तो चाहिए चाहिए तो बिना oxygen कही वहां पे क्या होता है गुलकोच टूटने लगता है तो उससे बहुत कम मुर्जा बनता है और साथी साथ उसमें बाय प्रोड़क्ट के रूप में लेक्टिक एसीड बनता है जो कि हमारे में तो बनता है अबका अंसर लेक्टिक हबस करता है क्लियर होओा लेक्टेट फर्मेंनट नहीं सोटा है लेक्टिक एसीड नुका फेर्मिशन होता है चलिए अब रूधी राणीं में में किस प्रकार का श्वासन पाएया जाता है तो अता मितर नहीं होता तो जब MitoCondria नहीं है तो होगा क्या और वाई-विया सोषन तो आरपीसी में किस प्रकार का सोषन देखने को मिलता है लाल रुधी रानुह यानी वाई-विया सोषन देखने को मिलेगा ठीक है चलिए अब हम लोग नानीक्स्ट कोशन पर आते हैं क्या है वह जन्तू जिसमें जल से अकसिजन गिल्स द्वारा रुधिर में पहुंच ती है तो आप वहां से पढ़ रहे होँगे या फिर आप बुक में भी पढ़े होंगे कि गिल्स के द्वारा जो करते रेस्पिरेशन होता है । sबसे पहले मछली यानि Ceல का है किसका underwater टेडप्ॉल ऑफ टेडबी और ली टेडपॉल ओफ पढ़ फॉग फ्रॉग का टेडपॉल यानि फ्रॉग का जो बच्चा होता है लार्वा वह टेडपॉल में भी गिल्स के द्वारा ही होता है respiration तो आप option मिला लीजिए मनुष्ट में फिफडा के द्वारा होता है तो यह होगा नहीं अंसर मचली में होता है मेधक का टेड़पोल लारवा लारवा मतलब टेड़पोल हो गया वही तो उसका मतलब क्या हुआ यह दोनों में क्या होता है और गिल्स के द्वार ऑक्सिजोंटा रेस्परेट्रिय ऑर्गन है तो आप कांसर जाएगा बी एवम सी दोनों यहां पर सी लिखना चाहिए था बी एवम सी दोनों समझें क्वेश्चन क्लियर हुआ चलिए नेक्स्ट कोश्चनिमें में लोग आते हैं नेक्स्ट यहानि, इसका RQ का मतलब होता है, volume of CO2 volume of CO2 evolved but volume of O2 consumed volume of O2 consumed क्या volume of O2 consumed इसका formula है मतलब कितना CO2 कितना निकला बटे कितना CO2 यूज हुआ है जैसे कि आप equation अभी देखे थे कि C6H12O6 वाला कि यहादी गुलकोच से हम लोग respiration कराते थे उसका 6O2 का जरत परता था प्लस कितना carbon dioxide बनता था छे carbon dioxide बनता था प्लस क्या बनता था water बनता था कितना 6 गो और प्लस क्या ATP बनता था तो यहाँ पर इसका अगर RQ निकालने के लिए बोल दिया जाए गुलकोच कार क्यों तो volume of CO2 evolve कितना CO2 निकला है evolve होना मतलब निकला है बाहर बना है तो 6 गो बटे इस volume of O2 consumed कितना O2 यूज हो रहा 6 जह बटे 6 कितना हो जागा एक मतलब respiratory constant गोच का कितना होता एक गोच का कितना होता एक तो प्लस आपको किसका याद रखना है और other organic acid का other organic acid organic acid मतलब जो भी कार्बनिक अमल होता है उससे यदी बनता है तो organic acid ठीक है तो आपको जो glucose में होता है पका पकी respiratory कोशन्ट एक होता है fat और protein में एक से कम होता है एक से कम exact value नहीं याद रखना है एक से कम एक से ज़्यादा और other acid में क्या होता है एक से जादा होता है इस तरीके से आपको question आएगा जब भी आएगा और आपको ज्यादा ज्यादा गुलकोच का आपको directly पूछ सकता है कि कौन सा होता है कितना होता है value तो गुलकोच होता है one fat और protein का होता है एक से कम और other organic acid का एक से ज्यादा आपका rq value हो जाएका fat का किसका पूछ रहा है वसा यानि वसा यानिज क्या खुर्ण में आते हैं नेस्पायर एयर में सर्वाधिक परतिसत मात्रा होती है आप लोग आंसर कीजिए फटा-फट से तब तक मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ थोड़ा सा आप हमें बताईए नी स्वासित वायू यानि inspired air में सरवाधिक परतिसत मात्रा होती है सरवाधिक जो प्रतिसत मात्रा होती वो किसकी होती है inspired air में inspired air कहने का मतलब क्या हुआ inspired air जो हवा हम लोग सांस के अंदर लेते हैं उसमें वायप के करते हैं सरवाधिक प्रतिसत मात्रा किसकी होती है आप यह सोचिए कि inspired air हम लोग कौन सा हवा लेते हैं environmental air ही न लेते हैं कौन होता है और क्या-क्या कारवं डियुक्साइड कितना होता है तो फोर फरसेंट है ठीक है यह प्या क्या ऑग्या प्लेंट इंवारूमेंटल ए इर को ही नाम लोग इन्हेल करते हैं सांसके अंदर लेते हैं तो इसी में कहतें सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा किसका होता है नाइट्रोजन का आपको एक इंट्रेसिंग बता देता हूं चाहे वह एंवेरूमेंटल एयर हो या फिर एकस्पाइर अब सकता है यह जो छोड़ते उसमें इसका कितना पतिशत मातर है तो यह मैं आपको बता दो कि नैडिरोजन जादि कि ने है तो उसको 79 Tout यह वापस बहुँ निकाल देते हैं ठिक करते हैं कितना नीकाल देते हैं तो और तो carbon dioxide कितना बाहर निकाल देते हैं ? 4% 4% बाहर carbon dioxide निकालते हैं ठीक है ? उसमें 4% carbon dioxide होता है तो आपसे पूछा जाएगा expired air में यदि कौन सी gas की मातरा सबसे अधिक है तो 79% पूछा जाएगा expired air में oxygen की कितनी परतिताज मातरा होती है तो 16% inspired air में कितना तो 21% समझे इस तरीके से carbon dioxide का मातरा देखिया expired air में थोरा सा बढ़ गया ना पहले 0.04 था अब 4% हो गया तो बढ़ा क्यों क्योंकि expired air में हम लोग carbon dioxide को जो body में बना है उसको भी बाहर निकालते हैं तो आपका question clear हुआ गया ओके सबसे ज्यादा कौल सेצ्ट का प्रतिसते माधरा होता है तोπάर नीट्रोजन होता है कंडरल किस्ło हमने बता दिया जो सास बहार निकालेंगे हमने बतादे जो सास अंदर लेतें उसमें ओξिजन के मातरा किलीर हुआ चलिए थे इन्जाइम इंजाइम зов Nicolas उस्तितně होते हैं जीवाणूं में मतलब अप्रो काया जाता है तोसमें नहीं कैसे हötा है वह वह होता है उसके लिए होता है तो उसके ऊसमें होता है ुस leeratory किसमें कहता है उसके प्लाजमा धिल्ली के किसमें लाजमा यानि सेल्डेट मेंब्रेन है तो सेल मेंबरेन में यह की इंवर्डिंग स्ट्राइब से बना होता है जिसका में मीजोजोम कहते हैं जो डोसी में परोकर्योटिक को सिकाओं में इसके लिए हिमोग्लोबिन अनु के साथ ऑक्सिजन के कितने अनुजूड सकते हैं तो one molecule of hemoglobin कितने molecule of oxygen को का एक बार में बैद देखें हीमoglobin हमको पता है कि blood में किसली होता है oxygen और carbon dioxide के transportation के लिए तो oxygen का जो transportation होता है एक जगाँ दूसरे जगाँ परिभान होता है वो दो form में होता है 97 परसेंट जो oxygen होता है वो किस फर्म में हो जाता है बताए ऑक्सी हीमोगलोबिन के अवरोप में ऑक्सी हीमोगलोबिन यानि हबी ओटू एच बी ओटू के फर्म में और जो तीन परसेंट का oxygen का transportation होता है वो dissolved form में किसमें dissolved मनलब खुन में घूल के dissolved form में होता है हीमोगलोबिन मोलेकुल एक साथ में कितना oxygen से बाइंड कर सकता है चार oxygen से बाइंडिंग साइट होता है हीमोगलोबिन मोलेकुल चार oxygen मोलेकुल से बाइंड कर सकता है क्यों क्यों एक हीमोगलोबिन मोलेकुल में कितने जबाएरन होता है तो चार ऑक्सिजन जुड़ सकता है खिलियर तो कि यह कोईस्टन पूछ रहा है कि मनुष्य के लिए हिमोगलोबिन अनु के साथ ऑक्सिजन के कितने जड़ू जुड़ सकते हैं तो आपका अंसर हो जागा चार क्या जागा आंसर चार किलियर हुआ कि सोता रहेगा और पेड़ क्लासेज में जॉइन हो करके आप हमारे साथ थिरोटिकल को भी अच्छे से पढ़ते रही है ताकि आपको बेस्ट एक्स्परियेंस में ठीक है चलिए नेक्स्ट कोशन हमारा क्या है कि कौन सी मुख्य आवस्ता है जिसमें CO2 का स्थानंतरन रु से घुल करके ट्रांसपोर्ट होता है और दूसरे नमर में हम बात करें तो आपका जो कहते हैं बाइकार्बोनेट आयन के फॉर्म में एच सी ओ थ्री माइनस के फॉर्म में लगभग सेवेंटी परसेंट कार्बन डाक्साइड जो सबसे जादा कार्बन डाक्साइड किस कितना है तो आपका क्या को एक करते लगभग 20 परसेंट के रूप में ट्रांसपोर्ट होता है तो मुख्या आवास्था क्या होगा सबसे जादा क्या है बाय कार्बोनेट आया नहीं है जी क्लियर नेक्स्ट कोशन है मनुछ्छी मेरा होता है डाया ह फिफ़घ्रा यानि राइफ लंग्स यह यह है हमारा लैफ लंग्स कि बात करें तो बतल लंग्स कितनेuciones लोब में बता होता है एक यह मैं दूसरे color से लिग देता हूँ यहाँ पर एक यह हमारा लोब हो गया दूसरा लोब यह हो गया और यहाँ जो प्रजेंट है यह एक दरार प्रजेंट होता है जो को इनगलेस में फिसर कहते हैं और यह किस प्रकार का फिसर होता है oblique fisher होता है oblique fisher पूछा जाता हैиться to left lungs पर जो की left lung को दो पाली में बाटता है उपर वाला और नीचे वाला ठीक है और इसको 3 lobe में right lungs जो दाया फेपड़ा ओता है वो कितने लोब में बटा होता है 3 lobe में 1 2 और 3 ठीक है और एक होता horizontal एक होता oblique fisher वो नहीं पढ़ेंगे कोई कतने लेकिन राइट लंग्स कितने लोब में बटा होता था थीन लग में one two three इस तरीके से और यह two ठीक है और इसके नीचे जो परजेंट होता है वो किसके उपर से लंग्स रिष्ट कर रहा होता है राइट लंग्स राइट लंग्स से थोड़ा सा छोटा होता है जो मनुस्य में दाया फिफडा होता है वो दू कि लोब है चीज़े ठीक याई हम घरा रहा हूं कि यदि आप respiratory system को इसी तरीके से पूरे syllabus को हमारे साथ पढ़ना चाते हैं पूरा whole syllabus को पढ़ना चाते हैं और आपके लिए खुसकबरी है कि जो भी गुरूप P2 के सब्सक्राइब करना चाते हैं पूरे syllabus को तो मैं आपको पता देता हूं क्या करना है आपको आपको क्या करना है कि अपना नाम डाली एमेल डाली लॉग इन कीजिए और स्टोर वाले सेक्शन में आपको को कोर्स हमारा बिल जाएगा डी फार्मा इंटरेंस एक जाब है उदित फार्मेसी यहाँ पे कुछ डैमो लेक्शर्स भी फ्री आफ कॉस्ट एवलेबल है आप उसको भी विजिट करके देख सकते हैं अगर सेटिस्फाइड है तो आप हमारे को जोईन करके अपनी तायारी को एक अच्छे लेवल तक प कर सकते हैं आपको हर्त देखे की मदद करने की कोषिस की जाएगी ठीक है चलिए मिलते हैं लेक्स्ट लेक्चर में तब तक के लिए धन्यवाद और एक अच्छा से लाइक कॉमेंट कर दिए कॉमेंट कर ईजिए ताकि मैं इस तरीख यूंड को यूट्यूप परी आफ कोस आपके सामने समक्ष प्रस्तूत कर सकूँ ठीक है चलिए मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद ओके बाबाए